दोस्तों आप सब तो जानते ही हैं कि दुनिया में एक से बढ़कर एक देश हैं और कुछ देश खोबसूरत है तो कुछ देश बहुत ज़्यादा खोबसूरत है तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे दुनिया के 5 सबसे अमीर देशों के बारे में पता उनकी टोटल जीडीपी के द्वारा लगाया जाता है अमेरिका दोस्तों जब बात दुनिया के सबसे अमीर देशों की हो रही हो और इस वज़े से अमेरिका का अमीर होना भी लाजमी है दोस्तों अमेरिका ने अमीरी के मामले में तमाम देशों को पीछे पचाड़ दिया है और दोस्तों इस देश के सबसे अमीर होने की मुख्य वज़े है इस देश में बसी बड़ी बड़ी कमपनिया जो इसे सबसे अमीर होने का मौका देती है दोस्तो अमेरिका में जितनी भी बड़ी बड़ी कमपनिया है वह लगबग पूरी दुनिया में अपना नेटवर्क फैलाए है और इन सबी कमपनियों में Amazon, Microsoft और Google जैसी कई बड़ी बड़ी कमपनिया सामिल है दोस्तो ये बात तो हम सब जानते ही हैं कि अमेरिका की राजधानी वासिंगटन DC है और अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी सक्ति भी है जिसकी वज़े से यादेश दुनिया बर के देशों का बासा बनने के फिराग पे हर वक्त लगा रहता है दोस्तो आपको बता दें कि अमेरिका 23 ट्रिलियन डॉलर के साथ अमेरिका पूरी दुनिया में GDP के मामले में सबसे अमीर देश है और अगर बात करें पूरी दुनिया में सबसे अमीर आदमियों की तो आपको अमेरिका में सबसे ज्यादा अमीर आदमी देखने को मिलेंगे नेक्स्ट इज चाइना दोस्तो हमारी आज की लिस्ट में जो देश झूम रहा है वह है चाइना और दोस्तो इस देश को ड्रैगन के देश के नाम से भी चाना जाता है और आपको जानकर हैरानी होगी कि चाइना दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यापार करने वाला देश है जी हाँ दोस्तो इस देश के प्यापार ही इस देश को सबसे अमीर बनाने में इसकी मदद करते हैं और आप सब तो जानती हैं कि चाइना पॉपलेशन के मामले में भारत से भी आगे है लेकिन दोस्तो चाइना के पास धन दौलत भारत से भी कहीं ज़्यादा है और अगर पिछले 20 सालों की बात करें तो चाइना की अर्थ बेवस्ता लगबग 18 गुना ज्यादा बढ़ी है और दोस्तों चाइना अपने चाइनीज प्रोडेक्ट्स को लेकर पूरी दुनिया में अपना नेटोर्क फैला चुका है अगर बात करें सिर्फ मॉबाइल मार्केट की तो भारत के 70% से भी ज्यादा मार्केट में चाइनीज मॉबाइल ही चलते हैं जो कि भारत की अर्थ बेवस्ता के लिए एक बेहदी बड़ा खत्रा है हलाकि वरतमान में मोधी सरकार ने मेड इन चाइना के प्रोडक्स पर रोक लगा कर मेड इन इंडिया के प्रोडक्स को बड़ा हवा देने की पूरी कोशिस कर रहे हैं और अगर चाइना की टोटल संपत्ति की बात की जाए तो चाइना के पास 74,884 बिलियन डॉलर की संपत्ति है और वही कुछ जानकारों का मानना है कि चाइना कुछ ही सालों में अमीरिके मामले में अमीरिका को भी पठार देगा नेक्स्ट इस जापान दोस्तो हमारी आज की लिस्ट में जो देश तीसरे नमबर पर है उज़े हम सब चापान के नाम से जानते हैं और दोस्तो आप सब तो जानते हैं कि चापान की रास्थानी टोक्यो सहर है जापान देश अपनी एडवांस टेकनोलोजी के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है और दोस्तो आप सबने मेड इन चाइना के साथी साथ मेड इन जापान का नाम जरूर सुना होगा और जापान दुनिया के सबसे बड़े निर्यातक देशों में पहले नंबर बराता है और अगर जापान की कुल संपत्ती की बात की जाए तो जापान की कुल संपत्ती 12 ट्रिलिन अमेरिकन डॉलर के पराबर है दोस्तो आप सब को जानकर सायद थोड़ी हैरानी हो सकती है कि जापान में लगबग हर साल 1500 से भी जादा भूकम पाते हैं और जापान दुनिया का सबसे बड़ा वहाँ निर्माता देश है और इन सबी वहाँ निर्माता कमपनियों में मुख कमपनियां सुजकी, निसान, होंडा और यमा जैसी बहुत सी बड़ी-बड़ी कमपनियां इस देश को अमीर बनाने में अपनी एक एहम होमिका निमाती है दोस्तो अब जब बात दुनिया के सबसे अमीर देशों की होई रही है तो उसमें जर्मनी का नाम ना लिया जाए, ऐसा होई नहीं सकता दोस्तो जर्मनी देश हमारी आज की लिस्ट में चौथा निम्मर पर आता है और इस देश की राज्थानी सहर है बरलिन, दूसरे भी सुईत के दोरान इस देश की आर्थिक अर्थिवेवस्ता बहुत ही जादा कमजोर हो गई थी लेकिन फिर भी आज के समय में इस देश ने बहुत सारी तरक्की कर ली है और चौथा सबसे अमीर देश बन गया दोस्तो जर्मनी देश की चल्जंख्या बहुत ही कम है और जिसकी वज़े से या देश प्राकरतिक सुंदर्दा के मामले में भी पहुत ही आगे है दोस्तो जर्मनी की अर्थिवेवस्ता पूरे यूरोप के सबसे अमीर देशों में की नी जाती है और अगर बात जर्मनी की कुल संपत्ती की की जाए तो यहां की कुल संपत्ती 18.3 ट्रिलियन डॉलर्स है और जर्मनी देश में पढ़ाई को बहुत ज़्यादा तवज्जो दिया जाता है जिसकी वज़े से यहां पर पढ़ाई बेवस्ता एक्टम मुक्त है नेक्स डेश भारत दोस्तो हमारी आज की लिष्ट में पांचवा जो देश है वहा है हमारा प्यारा भारत देश दोस्तो वर्तमार में हमारे प्यारे भारत देश की कुल संपत्ती लगबग 8,230 अरव डेलर के आजपास है और भारत ने बीते सालों में काफी तेजी से तरक्की की है जब भारत को आजाती मिली थी तब उस समय भारत की आर्थिक स्थिती काफी कराब थी और काफी समय तक भारत देश आर्थिक तंगी से गुजरता रहा लेकिन दोस्तों जैसे जैसे समय बीता गया हमारे देस में आर्थिक संकट जैसे बहुत से संकट अपने आप दूर होते चले गए लेकिन दोस्तों भारत में अभी भी कई भागों में बहुत ही जादा गरीबी है पर आज के समय में बहुत से अमीर लोग हमारे भारत देश में रहते हैं और उन अमीरों में रतन डाटा, गौताम अडानी और मुके संबानी जैसे बहुत से अमीर लोग सामिल हैं तो वीडियो को लाइक और ऐसी नई वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जगे के साथ